नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर एक नए वीडियो के साथ मैं हूं जी जायसवाल। आप देख रहे हैं Target is possible. जितने भी CSC संचालक हैं उन लोगों के लिए यहाँ पे मैं बहुत ही इंपॉर्टेंट जानकारी लेके आया हूँ Aadhaar UCL को लेकर। दोस्तों, अगर आपका भी Aadhaar UCL में स्टैटिक्स आईपी वाइट लिस्ट हो गई है, उसके बाद भी आप Aadhaar UCL पे कार्य नहीं कर पा रहे हैं या फिर आपकी अभी तक वाइट लिस्ट हुई है या नहीं हुई है, कैसे मालूम करें कि आपका स्टैटिक्स आईपी वाइट लिस्ट हुआ है या नहीं। वहीं दोस्तों, कई ऐसे VLE संचालक हैं जिनका Aadhaar UCL बंद कर दिया गया है इस वजह से कि उनका बैंक बीसी बंद हो गया है या फिर उन्होंने बैंक बीसी लिया ही नहीं था, लेकिन फिर भी उन्होंने Aadhaar UCL में आवेदन कर दिया था। तो इसी के संबंध में मैं पूरी जानकारी आप लोगों को देने वाला हूं कि कैसे आगे का प्रोसेस आप लोग करेंगे। ऐसे यूजर्स जिन्होंने अभी तक Target is possible के इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, उनसे मेरी रिक्वेस्ट है कि आप लोग इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें, साथ ही साथ बेल आइकन को ज़रूर दबाएं। दोस्तों चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले आप लोगों को यहाँ पे एक लिंक दिखाई देगा, इस लिंक पे आप लोगों को क्लिक कर लेना होगा। आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस दिखाई देगा, नीचे स्क्रॉल डाउन कर लेना होगा। यहाँ पे मैंने ऑलरेडी Aadhaar UCL के बारे में पूरी जानकारी दे रखी है कि कैसे क्या आप लोगों को करना है। इसके अलावा एक मैं आर्टिकल पोस्ट यहाँ पे दिया हूँ फिंगरप्रिंट को लेकर, आप लोग इस आर्टिकल पोस्ट को ज़रूर देख लीजिए। और इसके अलावा अगर आपने भी अभी तक Aadhaar UCL के लिए आवेदन नहीं किया तो यहाँ से आवेदन करने की जानकारी भी ले सकते हैं। आप लोग यहाँ पे देखेंगे मेरे डेस्कटॉप पे ये Aadhaar UCL Aadhaar enrolment client यानी Aadhaar UCL का सॉफ्टवेयर है। और जैसे आप लोग इसे ओपन करेंगे, अगर आपकी आईपी वाइट लिस्ट हो गई होगी तो आपके सामने क्या एरर आ रहा होगा, उसका समाधान कैसे होगा, ये जानकारी मैं आप लोगों को देने वाला हूँ। यहाँ पे आप लोग वेट कीजिए, एप्लीकेशन खुलने में समय लगता है। तो यहाँ पे देखेंगे ये एप्लीकेशन है और जैसे ही आप लोग इसमें इंटर करेंगे अपनी लॉगिन आईडी टाइप करके, तो आपको यहाँ पे दिखाई देगा failed sync operator details with server, please try again. फिर अगर आप लोग यहाँ से भी ट्राई करते हैं तो यही दिक्कत आपको बार बार दिखाई देती है। तो इसका समाधान क्या है, तो यहाँ पे दोस्तों इसके संबंध में CSC की तरफ से, इसके संबंध में मैंने CSC टीम से और UIDAI टीम से बात किया, तो वहाँ से यही जानकारी निकल के सामने आया कि अभी ये स्टेप आईपी वाइट लिस्ट होने के बाद मशीन रजिस्टर जब होती है तब शो करता है। इसके बाद आपको L2 की समस्या आएगी। जब तक आपका ऑपरेटर डिटेल और पूरी जानकारी UIDAI के सर्वर में ऐड नहीं हो जाएगी तब तक आप यहाँ पे operator sync नहीं कर पाएंगे। अगर जिनका L2 प्रक्रिया प्रोसेस हो गया है, अगर उनका ये समस्या आ रहा है, वे लोग वेट करें, उनका ऑटोमेटिक हो जाएगा, वे सर्वर की इशू है। लेकिन अगर आपका ये समस्या आ रहा हो, जो समस्या मैं आपको दिखाया हूँ, तो आप लोगों को कम से कम चार या पाँच दिनों का इंतज़ार करना होगा।
अब बात करते हैं हम लोग कि कैसे आप लोग पता करेंगे कि आपका आईपी वाइट लिस्ट हुआ है या नहीं हुआ है। तो इसके संबंध में दोस्तों आप लोगों को पता होगा कि सीएससी के तरफ से सीएससी के तरफ से एक हेल्पलाइन नंबर जारी किया गया है। आप लोगों को उस हेल्पलाइन नंबर पर फ़ोन करना होगा और इसके संबंध में आप लोगों को जानकारी ले लेना होगा कि आपका आईपी एड्रेस वाइट आपका आईपी एड्रेस वाइट लिस्ट हुआ है या नहीं हुआ है। अगर आपका स्टैटिक्स आईपी वाइट लिस्ट हो गया होगा तो आपका मशीन वो उसी नंबर पे बात करने के दौरान ही रजिस्टर हो जाती है। तो यहाँ पे नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे और नीचे यहाँ पे देखेंगे मैं हेल्पलाइन नंबर के संबंधित पूरी जानकारी दे रखा है, किस नंबर पे आपको बात करना है और कितने समय में आपका फ़ोन रिसीव हो जाएगा और कैसे आप लोगों को बात करना है, ये भी जानकारी मैं आप लोगों को इसी वीडियो के माध्यम से दे देता हूँ। नीचे स्क्रॉल डाउन कर लेना है। यहाँ पे मैं सेटअप के बारे में बताया हूँ, आप कैसे आवेदन करना है, इस ये पूरी जानकारी आपको इस आर्टिकल पोस्ट में मिल जाएगी। आप लोगों को नीचे स्क्रॉल डाउन कर लेना है और यहाँ पे हेल्पलाइन के संबंधित मैंने ये नंबर आप लोग देख सकते हैं, ये नंबर है, इस नंबर पे आप लोग ट्राई कीजिए। आपको कम से कम 20 या 25 बार लगातार ट्राई करना पड़ेगा, उसके बाद ही ये फ़ोन, उसके बाद ही यहाँ पे कॉल रिसीव होगी। जैसे ही आपकी कॉल रिसीव होगी, अगर आपने अपना स्टैटिक्स आईपी दर्ज नहीं कराया होगा तो पहले अपना स्टैटिक्स आईपी दर्ज कराइएगा। अगर आपका अगर आपने पहले ही अपना स्टैटिक्स आईपी दर्ज करा दिया होगा तो उनसे अपना सीएससी आईडी बताकर ये जानकारी जरूर ले लीजिएगा कि क्या आपका स्टैटिक्स आईपी वाइट लिस्ट हुआ है या नहीं हुआ है। अगर आपकी आईपी वाइट लिस्ट हो गई होगी तो तुरंत उन्हीं के हैंड से आपके Aadhaar UCL मशीन को रजिस्टर कर दिया जाएगा और रजिस्टर करने का जो प्रोसेस है वो बदल गया है। अब कैसे रजिस्टर हो रहा है ये जानकारी भी थोड़ा सा ले लीजिए। जैसे ही CSC Help Desk के तरफ से आपके मशीन को रजिस्टर किया जाएगा, रजिस्टर करने के उपरांत एक ओटीपी आएगी। वे ओटीपी आपके मोबाइल नंबर पर न आकर वे ओटीपी सीधे उन्हीं लोगों के पास आएगी। वे लोग उस ओटीपी को यहाँ पे टाइप करेंगे और आपके मशीन को सफलतापूर्वक रजिस्टर करेंगे। रजिस्टर करने के बाद फिर आपको पाँचवें दिन फ़ोन करना होगा। रजिस्टर होने के उपरांत आपका एल टू प्रोसेस चालू हो जाएगा, जिसमें आपको पाँच दिन का वक्त लगेगा। आप पाँच दिन बाद कॉल करेंगे और इसके संबंध में जानकारी ले सकते हैं। अगर आपका कॉल नहीं लग रहा है तो आप लोग अपने हैंड से operator sync ट्राई करें। operator sync हो जाने के बाद आप लोग अपने फिंगरप्रिंट डिवाइस और आयरिस डिवाइस को सफलतापूर्वक इंस्टॉलेशन करें। इंस्टॉलेशन करने के बाद आप लोग operator sync को सफलतापूर्वक कर पाएंगे। ये प्रक्रिया होने के बाद आप लोग आधार में किसी भी तरह का सुधार करने का कार्य शुरू कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों कैसे आप लोगों को सेटअप डाउनलोड करना है, कैसे इंस्टॉल करना है, इसके संबंध में मैंने ऑलरेडी जानकारी gadgetsupdateshindi.com की आधिकारिक वेबसाइट पे दे रखी है। इसके लिए आप लोगों को नीचे स्क्रॉल डाउन करना होगा और यहाँ पे देखेंगे मैंने यहाँ पे मर्फो आरडी सेटअप और मंत्रा आरडी आरडी सेटअप के संबंधित जानकारी दे दिया है। यहाँ पे आप लोगों को मर्फो का आयरिस सेटअप और फिंगरप्रिंट सेटअप, इसके अलावा मंत्रा का आरडी आयरिस और फिंगरप्रिंट सेटअप दोनों मिल जाएगा। तो इस तरह से आप लोग बहुत ही आसानी से अपने Aadhaar UCL मशीन को चालू करवा सकते हैं और Aadhaar UCL में काम कर सकते हैं। इसके अतिरिक्त आपके मन में कोई भी सवाल या फिर सुझाव हो तो कमेंट के माध्यम से जरूर बताइएगा। सो thanks, जय हिंद, वंदे मातरम।